काफी लोगों का मन जो है न बहूस्न सेंशिटीव रहता है। ठोड़ी सी बात होगी तो उनको रोना आईगा। ठोड़ी सी बात होगी तो लोको हो जाएंगी, दुख हो जाएगा। ठोड़ी बात के उपर वो अफिसेट हो जाएगे। और स्पेशली उनको रोना आना या दूख होना या गुस्सा आना ऐसा ज्यादा होता है चुड़ी बात की ओपर भी तो उसके बारे में मैं आपको आज एक केस्टिडी बताने वाला हूं ताहिए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक केड़ेकर म मनोविकार सेख्योंसनों द्रवशम की तंगियों महराष्ट में अकोला में उसको कुछ भी बोल दिया किसने तो वो एकदम एमोशनल हो जाएगे कि मुझे ऐसा क्यों बोला मुझे ऐसा क्यों डाटा मेरे को खाना खाने के लिए क्यों बोला बोला नहीं तो खाने के लिए क्यों नहीं बोला या उसको बढ़ा ही कर तो उसको घुसा आएगा या मुझे है कि जैसा मजाग में बोलता हूं कि जैसा उपर टंग की बरिवे पानी की और वह continuous flow चालू है इतने बार मतलब दिन में 10-15 बार तो रो लेंगे फिर कोई मजा भी करेंगा दोस्त मजा करेंगे फ्रेंड्स लोग मजा करेंगे तो वहां भी उसको रोना आएगा एंड फिर वह जो है न वह प्राबलेम हो जाता है कि फिर होता कि है कि मुझे मतलब वो लड़की जो आई थी उसको रोना आ रहा है करके वो फिर यह को सब्सक्राइब करण यह दो मत एसा कर उसको मत बोलो वह सक बोलेंगे तो रोल लेंगे ऐसा बोलेंगेters वह असले जाएगी तो जयादा जाएगा बढ़ते जाता है कि आ जब वह भी ऐसा हुआ क्या एसा क्यों हो रहा है इतनी emotional क्यों है मतलब गुस्सा और रोना इस में देखा तो उसको रोना ज़्यादा बार आथा था दिन पर गुस्सा नहीं आता था इतना एक तो फिर गुस्सा आएंगा तो बाद में फिर वो रोहेंगी ऐसा हुआ क्या मिदलब ऐसा क्यों हो रहा है बछपन में ऐसा क्या हो गये कि उसको बढο है आपको कंसलिंग करना कढ़ेगा बारबार आना पढ़ेगा उसने आना चालू किया बारबार चरचा करना चालू कर दिया जब हम खुते गए उसको हिपनोड़ाइस किया ईब्मिंषा उसको मेरे उसकोहां एप तुम पीछे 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 जा रही है है अपने lifetime में जैसा भी वह उमर 14 साल है फिर बारह साल है फिर दस साल एँ इस को पनी 13 तो एकदम उसने रोना चालू कर दिया, मैं भाई हुआ क्या, तो उसने बताए कि आठ साल की जब वो थी और जब स्कूल में थी वो तो उसके जो टीचर थे, उसको उसने कुछ से भी पूछा और पूछने के बाद में मतलब उसके इतना जोर से चिलना है वो और उसका इतना बड़ा इंसल कर दिया कि उसको वहां के महीं पेशा हो गई क्लास में सब लोग हसने लगे टीचर को ऐसा लगा कि यह ऐसा भलते हो गया बड़े बाप की बड़ी बेटी अभी क्या होगा टीचर भी घबरा गया वो भी घबरा गई बच्चे सब हस रहे और बड़ा सीन क्रिये और फिरो ना चलो हो गया तो जो ऐसी हिस्ट्री मिली कि बड़ी इसका जड़ कहीं तभी है कि बच्पत में कुछ तभी हुआ उसका उसने इंटर्पिटेशन अपने दिमाग में ऐसा लगाया कि बड़ी मैं कमजोर हूं मैं इतनी अच्छी नहीं हूं मैं इतनी मैं इसी बात्चीच चालू किया और उसका वजय ऐसा हो कि फिर कहीं भी जाती है तो उसका वह बैगरांड में रहता है कि मैं इतनी अच्छी नहीं हूं मैं इतनी पावर्फुल नहीं हूं मैं तो बहुत कमजोर हूं और जब ऐसा धिमाग में चालू है कंटिनूसली सबकॉ बार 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 उसको positive thoughts, positive visualization और वो scene बार बार उसको मैंने imagine करने के लिए बोला ऐसे कई scene फिर बाद में उसको बोला कि मैं imagine करो कि जहां आपको ऐसा लग रहा था कि मैं कमजोर हूं और उसका सामना नहीं कर सकूँगी वो scene वो imagine कर रही है और इधर relaxed बैठी हुई है, इधर hypnotized है, scene imagine कर रही है और इधर hypnotized है, और relaxed बैठी हुई है, मतलब यह मैंने उसका deconditioning कर दिया, hypnotism में और धिरे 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 अच्छी होने लगी, धाई-तीन मैंने के बाद में बहुत ही अच्छी results मिले, और parents ने आ उसका असर, उसका impact बड़बन में होता है, हमको पता लगता नहीं है और हमको समझता है कि हम आज जो है वो ऐसे क्यों है, मेरा आज जो सभाव है आज वो ऐसा क्यों है, पता ही लगता नहीं है और हम सफर होते रहते हैं, तो आज इतना ही, आपको यह वीडियो अच्छा है, थैंक्स पर वाचिंग, थैंक्य। वरी मुच्छ वाचिंग, थैंक्य। वरी मुच्छ